बिसमिल्लार रख्मियान रहाई मस्सलाम अलेकूम डियाफ्स्टोर्यार जैनल यूर्स वेलकम तुमार यूटीब पैनल डिजी लर्नर पाइब आज के इस वीडियो टुट्यूरल में हम इसका सब्जेक्ट कोड़ पिंश्ट करेंगे इसकी जो लास्ट एट है वह एट डिटेंबर 2022 है इसके तो पर मार्स टैन है जी करनी करी जिएगा तौम इसको जो अधिरोड के सालिट गरी को फिलिए कर शटेए कान। के इस्ट पर कीवेंन गए थे डिए मार्श्ट कीन ओस बसूं आज करें तौर्थ बहुते घर कुछिन जही वीटन लिछ r रखिर नवंडॉरी कि अवगे यह को सिर्क झालनती कुछिन लिंछ दूरिद Лश सिर्ण, इस्वेशिते ही noi युर्ण श्रिबा मलशिय समौट अर्वाट तर्ण और कुमौन अखरन तरून उुर्ण जाल दिन yayख ग्यों तो युर्ण भाटि इने वीलत प्पेंस। कwald ग्यों म människती सितhab कर उलित यह आपको किस टेस्ट इए गया है आपको इंटेस्स की दो फार्म बताईगी है एक सर्पीस सूच जिसको उश्यरी और एक कमर्शिय इंटर्स जिसको तर्जाती सूच का जा रहा है इसलामिंग और जो टैडिशनल या कर्मेंशनल किसी जो हमारे सिस्टम चाह रहा है बैंकिंग का या कमर्शियल अक्टिविटीस को उसके पच्छे मज़े में आपको एक स्केस दिया गया है ने करणे मुद्राइब हो धाया में जो कि दोनों टैप से वह भूख राम हैं या नहीं अब प्रकार्म भी आंसर वह तो आपनों उसको ताना है वी जो आपने स्पोर्ट करना है की सिल्ड भी स्काइव के राफान से तरफिंश्रायर्स के राफान चाहरे हैं तो फ़हला पार हम्हारे पास डिफरेंस बत्विन उष्री और कमर्सिक इंटरस्ट में तो मैंने कुछ ऐडिंग में दिया है डिफरेंस इन फांदेशन निए इसके जो बेस उसमें क्या difference है, commercial interest is real and primary form of riba and chronic versus has directly prohibited from this type of riba and this is the reason it is also called riba al-quran. जो हमारा primary or real source है जिसको हम interest कहते हैं जिसकी में माले क्रान पाक से साथ है, यह commercial interest है, इसको हम riba al-quran भी कहते हैं, उश्री के हैं, उश्री आजिबा al-fadal जिसको हम riba al-fadal भी कहते हैं, यह सुना जानि आफसल से लिए को मिलाद में बनाग establish किया गया है, और जो हदीश हैं इसके main sources हैं, इसको define करने के, इसे वाज़े से इसकी जो type है, उश्री को हम riba al-hadis भी कहते हैं, difference in scope of use, जो इसके scope of users में भी difference पहाए जाता है, second difference को मैंने यह heading जी है, उश्री आजिए, उश्री को मैंने यह case study में बता रहे हैं, this happens to that amount of paid interest on loan, that are taken to meet personal needs and expenses, और यह तो general definition होगी है, इसको आपको बताता हूं, कहते हूं जो आप personal needs के लिए, आप expenses को meet करने के लिए, जो आप loan लेते हैं, उसको आप इसके interest rate करते हैं, उसको इसको श्री करते हैं, ऐसे जो piece में आता है, वो six items को define किया गया है, यह good set related है, gold, silver, wheat, barley, अभी तक मुझे यह यादा आया है, बाकि अपने books में देख लिएगा, कि इसको जो हम transaction में exchange करते हैं, उसको हम उश्री करते हैं, अब commercial interest के हैं, इसको हम के जादी सूद भी करते हैं, यह उस amount of interest जो हमने paid services को बेंग करता है, जो कि हमने अपने business purpose के लिए या profit को earn करने के लिए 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 होता है, स्कोप आफ इस देखने एक personal need है और एक business lead है, difference about the problem, अब जो उनके existence के बारे में जो difference है, उसके वाले से भी मुश्री स्कूल of thought के दो arguments हैं, उसको हम दिसक्स करते हैं, according to the argument in the first school of thought about the issue is that the type of interest that was propelling during the era of मुश्री स्कारबाद अले इस इस school of thought के मतावी, argument के मतावी, मुश्री स्कूल के दोर में, जो interest prevail करता है, ताइप वो उश्री ही थी, and the second school of thought argues that the commercial interest was not is risk at tight time, जो जो स्कूल of thought है, जो के उपर, जो सिन्यारित ये अगरस में भी ब्यांच किया गया है, कि उसके commercial interest था वो risk नहीं करता है, लेकिन अगर आप ज़र को read out करते हैं, तो आप को पता चलता है कि ये दोनों जो argument है, ये दोनों एक दूसरी को negate करते हैं, जानी कि दोनों उस पर पाई जाते हैं, उसके बाद हम part 2 की तरफ जाते हैं, हमने बताना है कि बहुत हर हराम, yes commercial interest definitely हराम है, and she becomes haram when it ignores the rule of equivalency in any form of transaction that pertains to personal loan, करते हैं, हाँ, जो मेरे साफ से है, अगर हर वो transaction, जो equivalence के role को, या rule को या principle को ignore करते हैं, या आप उसमें excess cheese को देते हैं, उस transaction, जो हराम के रुमे में आती है, और इसको में support करने के लिए, अमाम उखनीफा का एक argument रेता हूं, या उनकी जो definition रेता हूं, या उनकी जो definition रेता हूं, यह एक exchange of good does not meet the criteria of equivalent either weight or volume, it falls under the category of riba al-fazan, कह रहे हैं कि आप को transaction कह रहे हैं, आप उस transaction को या weight की base पे या volume की base पे भी अब उसको measure कर सकते हैं, तो अगर वो equivalence के rule को ignore करता है, तो वो transaction उसरी के महने में आएगी और वो अराम होगी, तो अमीर का स्वाब की question कांच समझ में आए होगा, question or query हो तो comment सकते हैं, जरूर share कीजिएगा, पूशिएगा, कुछ add करना चाहें तो जरूर add कीजिएगा, transfer watching as well. तो